Hello students and welcome back to our YouTube channel. आज के क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं कंपनी लॉ के अंदर एक बहुत ही important topic, that is reduction of share capital. क्या SHARE CAPITAL को कम किया जा सकता है? क्या कंपनी अपने शेयर्स का वैल्यू कम कर सकता है? आज के क्लास में हम लोग देखेंगे आखिर कंपनी क्यों ऐसा कर रहा है, प्लस इससे क्या लीगल प्रोविजंस हैं और आखिर एक शेयर होल्डर को फायदा होता है या फिर नुकसान। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम लोग बता दें कि हम लोग B.COM का कंप्लीट सिलेबस अपने यूट्यूब चैनल में अपलोड कर रहे हैं। चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर तुम सारे के सारे सब्जेक्ट्स का वीडियोस देख सकते हो। प्लस इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारे Instagram ID, Telegram channels, WhatsApp groups का लिंक है, तुम उसको ज्वाइन करो। तुमको टाइमली वहां पे अपडेट्स मिलता रहेगा related to any kind of announcements, exam related important questions, doubt clearing sessions etcetera. ठीक है, इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। टॉपिक है REDUCTION OF SHARE CAPITAL। Reduction का मतलब होता है कम करना, चलो समझ में आता ही है, रिडक्शन का मतलब होता है कम करना। तो हम वही पढ़ने वाले हैं कि क्या SHARE CAPITAL को कम किया जा सकता है। ठीक है, आखिर कंपनी SHARE CAPITAL कम क्यों करेगा? तुम थोड़ा सा अकाउंट्स का समझो लॉजिक पहले तो। ये बैलेंस शीट है, कंपनी का SHARE CAPITAL लाइबिलिटी साइड में आ रहा होगा और इधर साइड आ रहा होगा कंपनी के सारे एसेट्स। ठीक है, अब सपोज ऐसा होता है कि कंपनी को बहुत ज्यादा नुकसान होता है और ये जो एसेट्स का वैल्यू जो दिख रहा है रियलिटी में अब एसेट उतना का नहीं है, या फिर बहुत सारा लॉस हुआ है कंपनी में और बहुत सारा एक्युमुलेटेड लॉसेस बैलेंस शीट के एसेट साइड में दिख रहा है। ठीक है, ये जितना भी लॉसेस है जो कि बैलेंस शीट के एसेट साइड में दिख रहा होगा, ये सब किसको बिलोंग करता है? It belongs to the owner, मालिक का है ये लॉसेस, है ना। ये लॉस किसको बियर करना है? मालिक को ही बियर करना है। तो कंपनी क्या करता है, इधर साइड से एसेट का वैल्यू कम कर दिया, मतलब एक्युमुलेटेड लॉसेस को हटा दिया, जो एसेट फिक्स्ड एसेट्स या कोई करंट एसेट जिसका मार्केट वैल्यू कम हो गया है उसको कम कर दिया, और लाइबिलिटी साइड से अपना SHARE CAPITAL को कम कर दिया। ठीक है, तो इसको बोलते हैं REDUCTION OF SHARE CAPITAL। Section number 66 govern करता है कंपनीज एक्ट का कि क्या एक कंपनी अपने शेयर को रिड्यूस कर सकता है, and the answer is yes, company कर सकता है REDUCTION OF SHARE CAPITAL। ठीक है।
और देखें क्या प्रोविजन है इसके related. Section 66 deals with reduction of share capital. The provisions are stated as under. ठीक है, क्या प्रोविजन है देखो। सबसे पहला, reduction of share capital by special resolution. क्या पास करना पड़ेगा? Special resolution. Special resolution मतलब याद है, 75% या उससे ज्यादा लोग अगर सहमति देते हैं, हाँ बोलते हैं, तो हम उसको बोलते हैं स्पेशल रेजोल्यूशन। ठीक है, reduction of share capital by special resolution to be confirm by tribunal. ये कौन सा ट्रिब्यूनल है? National company law tribunal, NCLT बोलते हैं हम लोग इसको शॉर्ट फॉर्म में। फुल फॉर्म है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल। ठीक है, बेसिकली हेड है कंपनी का, हेड जो है, है ना, वो हो गया एनसीएलटी। ठीक है, section 66 provides that subject to confirmation by the tribunal on an application by the company, a company by a special resolution reduce the share capital in any manner and in any particular may. तो कैसे रिड्यूस कर सकता है आगे बताया हुआ है। तो बोल रहा है कि एक कंपनी चाहे तो अपना स्पेशल रेजोल्यूशन पास करके, मतलब 75% या उससे ज्यादा शेयर होल्डर्स अगर हाँ बोलते हैं तो ट्रिब्यूनल से कंफर्म करके, ट्रिब्यूनल से हाँ बुलवा के, ट्रिब्यूनल से अप्रूवल लेकर कंपनी रिडक्शन कर सकता है। ठीक है, कैसे रिडक्शन करेगा? पहला तरीका, ये पहला तरीका है और ये उसका दूसरा तरीका। ठीक है, बाकी हटा देता हूं मैं। देखो, पहला, extinguish or reduce the liability of any of its shares in respect of the share not paid up. ठीक है, तो वो शेयर जिसका पैसा अब तक नहीं मिला है, जैसे एक कंपनी के बैलेंस शीट में एक शेयर है जिसका वैल्यू सेवन रुपीज है, अभी दस का शेयर है, कंपनी अभी तक सात ही रुपए रिसीव किया है, तो और तीन रुपए कंपनी रिसीव करेगा। अब कंपनी क्या कर दिया, शेयर का वैल्यू ही सेवन कर दिया, शेयर का वैल्यू रिड्यूस कर दिया, शेयर का वैल्यू सेवन कर दिया। इसका मतलब क्या है, उस शेयर होल्डर को और तीन रुपए देने का जरूरत नहीं है। समझ में आ रहा है? देखो एग्जाम्पल से समझ में आएगा। In respect of a share of ten rupees, एक दस रुपए का शेयर है, a company has called only seven rupees per share and the same has been paid up by all the shareholder. दस रुपए का शेयर था कंपनी, लेकिन अभी तक सेवन रुपीज मांगा था और पूरा का पूरा सात रुपए सबको ही दे दिए थे। ठीक है, the company decides not to call, company decide किया ना मांगने का, not to call the remaining 3 rupees per share and reduces shareholders liability. ठीक है, तो 10 का शेयर का वैल्यू कितना हो गया, 7 हो गया। ठीक है, कंपनी अब दस तीन रुपए मांगेगा ही नहीं, तो क्या हो गया, शेयर का वैल्यू क्या हो गया, रिड्यूस हुआ। इसको बोलते हैं REDUCTION OF SHARE CAPITAL. ठीक है, if done the company is said to have reduced its share of 10 to 7। 10 का शेयर का वैल्यू कितना कर दिया है, 7 रुपए कर दिया। समझ में आ रहा है, clear? Next point number 2, इधर विथ और without extinguishing और reducing liability of any of its shares. तो शेयर का लाइबिलिटी कम नहीं किया, शेयर का वैल्यू कम नहीं किया, जो भी एसेट्स था बैलेंस शीट में, एसेट्स था ना, बैलेंस शीट है, बैलेंस शीट में एसेट लिखा हुआ है, लेकिन रियलिटी में इसका वैल्यू काफी कम है जितना लिखा हुआ है। तो इधर साइड एसेट का वैल्यू कम किया एसेट साइड में, और लाइबिलिटी साइड में क्या कम कर दिया, कैपिटल कम कर दिया। ठीक है, cancel any paid up share capital which is lost और इज अनप्रेजेंटेड बाय एसेट। मतलब SHARE CAPITAL को कम कर देना क्योंकि उसके बदले एसेट है नहीं हमारे बैलेंस शीट में। बैलेंस शीट के एसेट साइड में जो एसेट्स लिखा हुआ है रियलिटी में वो एग्जिस्ट ही नहीं करता, या फिर उसका वैल्यू बहुत कम हो गया है, जितना में वो लिखा हुआ है उससे काफी कम है उसका वैल्यू। ठीक है, second, paid up any paid up share capital which in excess of the wants of the company. अगर शेयर का वैल्यू बहुत ज्यादा है, 10 रुपए जैसे शेयर का वैल्यू है, लेकिन कंपनी के पास बहुत पैसा है, कैश बहुत है कंपनी के पास, कंपनी नहीं चाहता इतना पैसा रखना, तो कंपनी क्या कर सकता है, शेयर का पैसा रिटर्न कर सकता है। तो इधर SHARE CAPITAL कम हो जाएगा और इधर बैलेंस शीट में एसेट साइड में कैश कम हो जाएगा। मतलब पैसा बहुत है कंपनी के पास in the form of cash, company चाहता है अपना शेयर्स को रिड्यूस करना, तो कंपनी क्या करेगा, शेयर का थोड़ा थोड़ा पैसा वापस कर देगा। तो इधर शेयर का वैल्यू कम हो गया और इधर बैलेंस शीट में एसेट कम हो गया। ठीक है, तो बेसिकली कंपनी शेयर्स का वैल्यू कम कर रहा है, that is basically known as REDUCTION OF SHARE CAPITAL. ठीक है, next, reduction not permitted, reduction allow नहीं होगा। कब? देखो section 66 subsection 1 further provides that no such reduction shall be made if the company is in arrears. Arrears मतलब पैसा नहीं दिया है, किस चीज का पैसा नहीं दिया है? Repayment of any deposits accepted by it either before after the commencement of this act and interest payable. बोल रहा है कि अगर कोई भी डिपॉजिट्स है।
जिसका पैसा नहीं दिया है या फिर कोई भी इंटरेस्ट है उसके ऊपर, उस इंटरेस्ट का पैसा नहीं दिया है, तो अगर ये डिपॉजिट या इंटरेस्ट का पैसा अब तक वापस नहीं किया है तो company reduction of share capital नहीं कर सकती। ठीक है, तो रिडक्शन अलाउ नहीं किया जाएगा ट्रिब्यूनल के तरफ से अगर कंपनी पास्ट में फेलियर किया है डिपॉजिट्स का रिपेमेंट करने में या फिर उसके ऊपर जो इंटरेस्ट बनता है उसका रिपेमेंट करने में। ठीक है, next point number two. Point number two क्या बोलता है? Issue of notice by the tribunal. ठीक है, अगर ट्रिब्यूनल कुछ डिटेल मांगना चाहता है तो ट्रिब्यूनल क्या करेगा और कितना दिन के अंदर वो नोटिस इश्यू करेगा। According to section 66 subsection 2, the tribunal shall give notice of every application made to it under subsection 1, जो ऊपर हम पढ़े, to the central government. Tribunal क्या करेगा, किसको बताएगा? सेंट्रल गवर्नमेंट को। ठीक है, and to the Security Exchange Board of India, SEBI को भी बताएगा। कब? अगर कंपनी लिस्टेड है तो। ठीक है, एंड द क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स को भी बताएगा कंपनी। ठीक है, and the creditors of the company and shall take into consideration the representations if any made to it by that government, registrar, SEBI and the creditor within a period of 3 months. तीन महीना के अंदर कंपनी एप्लीकेशन दिया, अब तीन महीना के अंदर जो है ट्रिब्यूनल इन सबको इन्फॉर्म करेगा और इनको अगर कोई भी ऑब्जेक्शन है तो ये ट्रिब्यूनल को बोल सकते हैं कि reduction of share capital allow नहीं होना चाहिए। ठीक है, Where no representation has been received by the central government, registrar, SEBI and the creditor, अगर कोई रिप्लाई नहीं मिलता उनके तरफ से तो ये मान लिया जाएगा कि उनको कोई भी ऑब्जेक्शन, समझ में आ रहा है। नेक्स्ट, अब जब ये क्लियर हो गया किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है तो अब ट्रिब्यूनल अलाउ कर देगा REDUCTION OF SHARE CAPITAL करने के लिए। ठीक है, देखना, according to section 66 subsection 3, the tribunal, if it is satisfied that the debt or claim of every creditor of the company has been discharged or determined or has been secured or is consent is obtained, या तो सबको ही सेफ्टी है, क्रेडिटर का पैसा कहीं नहीं जाएगा, उनको भी पैसा मिलेगा, या फिर क्रेडिटर बोल दिए कि हम उनको कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं है, है ना। Make an order confirming the reduction of share capital on such terms and conditions एज it deems fit, जो उसको ठीक लगे के हिसाब से कंडीशन डाल सकता है, ठीक है। Next, publication of order of tribunal, confirmation of tribunal. Section 66 subsection 4 states that the order of the confirmation of the reduction of share capital by the tribunal under subsection 3 shall be published by the company in such manner as the tribunal may direct. Simple बात है, ट्रिब्यूनल का जो ऑर्डर है कंपनी क्या करेगा, उसको पब्लिश करेगा कि ट्रिब्यूनल से ऑर्डर मिल चुका है। कोई भी न्यूज़पेपर में, कंपनी के वेबसाइट्स में पोस्ट करेगा कि ट्रिब्यूनल हाँ बोल दिया है, ठीक है। तो अगर हम प्रोसेस को समराइज करें तो देखो बहुत आसान है। सबसे पहले कंपनी क्या करेगा, 75% कंसेंट लेगा, किसके, किसका, अपने शेयर होल्डर्स का। मतलब क्या पास करेगा कंपनी, स्पेशल रेजोल्यूशन, ठीक है। कंपनी स्पेशल रेजोल्यूशन पास करेगा, company reduction of share capital करना चाहता है, ठीक है। उसके बाद कंपनी क्या करेगा, कंपनी इन्फॉर्म करेगा ट्रिब्यूनल को, ट्रिब्यूनल से परमिशन मांगेगा कि क्या हम लोग REDUCTION OF SHARE CAPITAL कर लें, क्या ट्रिब्यूनल तुम अलाउ करते हो हमको REDUCTION OF SHARE CAPITAL करने के लिए। अब ट्रिब्यूनल क्या करेगा, ट्रिब्यूनल पूछेगा किससे, गवर्नमेंट से, रजिस्ट्रार से, सेबी से अगर लिस्टेड कंपनी है तो, और कंपनी के क्रेडिटर्स से। तो इनके पास मौका रहेगा 3 महीना के अंदर, अगर इनको कोई भी दिक्कत है तो ये लोग इन्फॉर्म कर सकते हैं कि इनको कुछ प्रॉब्लम है, या इन लोग अपना जो भी दिक्कत है वो इन्फॉर्म करेंगे, या फिर अगर कोई मन, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है तो अपना कंसर्न दे देंगे, ठीक है। अब अगर ये लोग 3 महीना के अंदर रिप्लाई नहीं करते हैं तो ट्रिब्यूनल ये मानेगा कि ये लोगों का हाँ है, इनका ऑब्जेक्शन नहीं है, ठीक है। अब ट्रिब्यूनल क्या करेगा, ट्रिब्यूनल ऑर्डर पास करेगा, ठीक है। ट्रिब्यूनल देखा 3 महीना तक इनका कोई दिक्कत नहीं आ रहा इनके तरफ से, अगर दिक्कत आएगा तो कंपनी को बताएगा दिक्कत सॉल्व करो भाई, उसके बाद जाके ऑर्डर मिलेगा। अब सारा दिक्कत सॉल्व हो गया, 3 महीना का टाइम था, उतना के अंदर ऑब्जेक्शन नहीं आया, तो अब ट्रिब्यूनल ऑर्डर देगा कंपनी को कि तुम REDUCTION OF SHARE CAPITAL कर सकते हो, कंपनी को अलाउ किया जाएगा REDUCTION OF SHARE CAPITAL, ठीक है। अब कंपनी ये जो परमिशन मिला ट्रिब्यूनल से, इसको पब्लिश करेगा अपने वेबसाइट्स, अपने न्यूज़पेपर में, ताकि सबको पता चले कि नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल जो है हाँ बोल दिया है REDUCTION OF SHARE CAPITAL के लिए। ठीक है, बहुत सिंपल सा लॉ है, मैं यहाँ पे समराइज भी कर दिया क्या था लॉ। ठीक है, अगर पहला स्टेप देखेंगे, स्टेप वन, तो कंपनी खुद अपने शेयर होल्डर से पहले पूछेगा, पिचहत्तर परसेंट लोग हाँ बोलते हैं तो बात आगे होगा। फिर अगर पिचहत्तर लोग हाँ बोलते हैं, पिचहत्तर परसेंट या उससे ज़्यादा, तो फिर ट्रिब्यूनल के पास जाएंगे। ट्रिब्यूनल फिर पूछेगा गवर्नमेंट, रजिस्ट्रार, सेबी, क्रेडिटर्स, ये सबसे कि उनको कोई ऑब्जेक्शन है क्या। तीन महीना का समय मिलेगा उनको, अगर कोई ऑब्जेक्शन है तो वो बता सकते हैं। अगर तीन महीना के टाइम के बाद ऑब्जेक्शन नहीं आता है, या फिर अगर वो लोग तीन महीना के अंदर रिप्लाई ही नहीं करते हैं, या रिप्लाई करते हैं और बोलते हैं कि ऑब्जेक्शन नहीं है, तो फिर ट्रिब्यूनल क्या करेगा, ऑर्डर पास करेगा। क्या करने के लिए, REDUCTION OF SHARE CAPITAL करने के लिए। और ये जो ऑर्डर आएगा कंपनी के पास, कंपनी इसको पब्लिश करेगा सब तरफ, ताकि सबको पता चले कि एनसीएलटी जो है, national company law tribunal, order दे दिया है कंपनी को REDUCTION OF SHARE CAPITAL के लिए। क्लियर है? चलो, तो इसी के साथ हमारा एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कंप्लीट होता है। The name of the topic was reduction of share capital. ठीक है, वीडियो पसंद आए तो कमेंट करना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा सारा डिटेल्स दिया हुआ है, तुम उसको फॉलो करो। चैनल के प्लेलिस्ट में जाके हर एक सब्जेक्ट का वीडियोस देख सकते हो। और अभी तक सपोर्ट करने के लिए थैंक यू। आई होप कि ऐसे ही सपोर्ट मिलता रहेगा। Thank you and.